छह और सात अगस्त को है Amazon Prime Day. उठाइए ढेर सारी डील्स के फायदे।
नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आज का हम लोग का जो टॉपिक है वो कक्षा सेवन का NCERT इतिहास की बुक की है, जिसमें हम लोग इतिहास से संबंधित कक्षा सेवन के जितने भी सारे चैप्टर्स है, जो कि लगभग दस चैप्टर है, उनको वन बाय वन करके हम लोग देखेंगे, जिसमें हम लोग प्रयास रहेगा कि जितने सारे महत्वपूर्ण बिंदु हैं इसको अंडरलाइन करेंगे और महत्वपूर्ण बातों को देखते हुए आगे बढ़ेंगे, ताकि परीक्षा के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण बिंदु कवर होते चले। तो दोस्तों, बिना लेट किए हुए इस वीडियो को प्रारंभ करते हैं। तो आज का हम लोग का जो पहला टॉपिक है वो वह है हज़ार वर्षों के दौरान हुए परिवर्तनों का पड़ताल। तो फिगर में दिया हुआ है, जिसमें लिखा हुआ है बारहवीं सदी के भूगोलवेत्ता अल इदरासी अल इदरासी का बनाया हुआ दुनिया का, दुनिया के नक्शे का एक हिस्सा, जिसमें भारतीय उपमहाद्वीप को दिखाया गया है। तो हम लोग फिगर में देख रहे हैं, जिसमें दिखाया हुआ है अल इदरासी का बनाया हुआ मैप अर्थात नक्शा, जिसमें भारतीय उपमहाद्वीप को दिखाया गया है। आगे लिखा गया है मानचित्र एक और दो पर नज़र डालिए। तो मानचित्र एक हम लोग देख रहे हैं यहाँ पर ऊपर में, और मानचित्र इस पेज के जस्ट नेक्स्ट वाले पेज में नीचे दिखाया गया है। आगे लिखता है कि मानचित्र एक अरब भूगोलवेत्ता अल इदरासी ने ग्यारह सौ चौवन ईस्वी में बनाया। अल इदरासी के द्वारा, जो कि एक भूगोलवेत्ता थे, अरब के रहने वाले थे, जिसने ग्यारह सौ चौवन ईस्वी में इस मानचित्र को ड्रॉ किया। जहाँ यहाँ जो नक्शा दिखाया गया है वह उसके द्वारा बनाए गए दुनिया के बड़े मानचित्र का एक हिस्सा है। यह बहुत बड़ा मैप बनाया गया जिसका मात्र एक हिस्सा है और भारतीय उपमहाद्वीप को दर्शाता है, जिसमें भारतीय उपमहाद्वीप को दर्शाने का प्रयास किया गया है। मानचित्र दो एक फ्रांसीसी मानचित्रकार ने 1720 में बनाया था। दोस्तों, अल इदरासी के द्वारा तैयार किया नक्शा, नक्शे में दक्षिण भारत उस जगह है जहां वर्तमान में आज के भारत में उत्तर भारत को दर्शाया गया है। श्रीलंका का द्वीप ऊपर की तरफ है। जगहों के नाम अरबी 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 भाषा में दिए गए हैं। उनमें से कुछ नाम जो कि जाने पहचाने हैं, जैसा कि उत्तर प्रदेश का कन्नौज। मानचित्र एक और दो देखने से बहुत डिफरेंट होता है। बात करते हैं मानचित्र दो के बारे में। मानचित्र दो पहले मानचित्र के बनने के लगभग 600 वर्ष बाद बनाया गया है। इस काल अवधि में उपमहाद्वीप के बारे में सूचनाएँ काफ़ी बदल गई थी। यह नक्शा हमें ज़्यादा परिचित लगेगा। इसमें विशेषकर तटीय इलाकों के बारे तटीय इलाकों के बारे की ब्यौरे देखकर आश्चर्य होता है। यूरोपा के नाव, नाविक तथा व्यापारी अपनी समुद्र यात्रा के लिए इसी नक्शे का उपयोग करते थे। बात करते हैं अठारहवीं सदी के आरंभ में गिउलाम दा लसले के अनुसार, लसले के एटलस नोवो के अनुसार यह उप महाद्वीप है, जो दर्शाया गया है चित्र नंबर दो में। बात करते हैं, लेकिन अब भीतरी इलाकों पर नज़र डालें। फिगर में जो दर्शाया गया है, क्या इसमें भी उतने ही ब्यौरे हैं जितने समुद्र तट वाले हिस्से में? आपसे पूछा जा रहा है। मानचित्रकार, जो व्यक्ति मानचित्र या नक्शे बनाता है उसे ही मानचित्रकार कहा जाता है। परंतु बदलते दौर में मानचित्र का अंकन करने का तरीका बदल गया था। पूर्व में किए हुए मानचित्रों का लोग अध्ययन करते थे, उनके द्वारा दिए गए सूचनाओं के संदर्भों के बारे में जानकारी प्राप्त करते थे। उनकी भिन्न भिन्न ऐतिहासिक पृष्ठभूमियों का ध्यान रखना जरूरी होता था ताकि सही तरीके से अध्ययन कर इतिहास के बारे में जानकारी जुटाई जा सके। अगला हम लोग का जो टॉपिक है दोस्तों, नई और पुरानी शब्दावली। अगर समय के साथ साथ सूचनाओं के संदर्भ बदलते हैं तो भाषा और अर्थ के साथ क्या होता है। ऐतिहासिक अभिलेख कई तरह की भाषाओं में मिलते हैं और ये भाषाएँ भी समय के साथ साथ बहुत बदलती है। उदाहरण के लिए मध्य युग की फारसी आधुनिक फारसी भाषा से भिन्न है। मध्य युग की फारसी जो था, अभी वर्तमान में जो फारसी है उससे बहुत अलग था। यह भिन्नता सिर्फ व्याकरण और शब्द भंडार में ही नहीं आई, समय के साथ शब्दों के अर्थ भी बदल जाते हैं। उदाहरण के लिए हिंदुस्तान शब्द ही लीजिए, आज हम इसे आधुनिक राष्ट्र राज्य भारत के अर्थ में लेते हैं। तेरहवीं सदी में जब फारसी के इतिहासकार मिनहाज ये सिराज ने हिंदुस्तान शब्द का प्रयोग किया, अर्थात हिंदुस्तान शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग करने वाले मिनहाज ये सिराज थे।
किया था तो उसका आशय पंजाब, हरियाणा और गंगा जमुना के बीच में स्थित इलाकों से था। उसने इस शब्द का राजनीतिक अर्थ में उन इलाकों के लिए इस्तेमाल किया जो दिल्ली के सुल्तान के अधिकार क्षेत्र में आते थे। सल्तनत के प्रसार के साथ साथ उस शब्द के अंतर्गत आने वा, आने वाले क्षेत्र बढ़ते गए, लेकिन हिंदुस्तान शब्द में दक्षिण भारत का समावेश कभी नहीं हुआ। इसके विपरीत सोलहवीं सदी के आरंभ में बाबर ने हिंदुस्तान शब्द का प्रयोग उस, इस महा, उपमहाद्वीप के भूगोल, पशु पंछियों और यहाँ निवास करने वाले लोगों की संस्कृति का वर्णन करने के लिए किया था। यह प्रयोग चौदहवीं सदी के कवि अमीर खुसरो द्वारा प्रयुक्त शब्द हिंद के ही कुछ समान था, मगर जहाँ भारत को भौगोलिक और सांस्कृतिक सत्व के रूप में पहचाना जा रहा था, वहाँ हिंदुस्तान शब्द से वे सब, वे राजनीतिक और राष्ट्र के अर्थ नहीं जुड़, जुड़े थे जो आज जुड़े हैं। किसी भी शब्द का प्रयोग करने वाले, करने में इतिहासकारों को बहुत सावधान रहना चाहिए, क्योंकि अतीत में उन शब्दों के कुछ अलग ही अर्थ थे। उदाहरण के लिए विदेश, विदेशी जैसा सीधा साधा शब्द ही ले लीजिए। हम, हमारे लिए आज का अर्थ होता है, जिसका अर्थ आज आज के दौर में हमारे लिए होता है। ऐसे व्यक्ति जो भारत में ना हो, मध्य युग में हो। अर्थात दोस्तों, विदेशी शब्द का अर्थ आज के दौर में ऐसे व्यक्ति के लिए किया जाता है जो अपने देश में ना रह रहा, ना रह रहा हो, अर्थात भारत में ना रह रहा हो। विदेशी शब्द का हिंदी में रूपांतरण परदेशी होता है, वहीं फारसी में अजनबी कहा जाता है। तो अलग-अलग समय, अलग-अलग दौर में प्रत्येक शब्द का अपना मीनिंग हुआ करता था। इसीलिए किसी नगरवासी के लिए वनवासी विदेश होता था, किंतु एक ही गांव में रहने वाले दो किसान अलग-अलग धार्मिक या जाति परंपरा से जुड़े होने पर भी एक दूसरे के लिए विदेशी नहीं होते नहीं होते थे। इतिहासकार और उनके स्रोत। तो हम लोग अब इतिहासकार और उनके स्रोत के बारे में जानते हैं। तो इतिहासकार और उनके स्रोत में के बारे में हम लोग अध्ययन करेंगे, जिसमें मोटे तौर पर 700 से लेकर 1750 ईस्वी तक हम लोग पढ़ेंगे इस अध्याय में। इसका, इस काल के अध्ययन के लिए इतिहासकार जिन स्रोतों का प्रयोग करते थे, उनमें आपको बहुत सी बातें ऐसी मिलेंगी जो पिछले युग से वैसे ही चली आ रही है। इतिहासकार इस काल के बारे में सूचना इकट्ठा करने के लिए अभी भी सिक्कों, अभिलेख, सिक्कों, शिलालेखों, स्थापत्य अर्थात भवन निर्माण कला तथा लिखित सामग्री पर निर्भर करते हैं। अर्थात इतिहास से संबंधित जानकारी जुटाने के लिए इन सारे चीज़ों का उपयोग किया जाता है। अर्थात सिक्कों, शिलालेखों, स्थापत्य अर्थात भवन निर्माण कला, लिखित सामग्री का अध्ययन कर इतिहास के बारे में जानकारी जुटाई जाती है दोस्तों। पर कुछ पहले, कुछ बातें पहले से काफ़ी भिन्न है। इस युग में प्रमाणिक लिखित सामग्री की संख्या और विविधता आश्चर्यजनक रूप से बढ़ गई है, परंतु समय के साथ इसमें परिवर्तन हुआ है। इसके आगे इतिहासकार सूचनाओं के दूसरे प्रकार के स्रोतों का इस्तेमाल धीरे धीरे कम करने लगे हैं। इस समय के दौरान इस समय के दौरान कागज़ क्रमशः सस्ता होता गया और बड़े पैमाने पर उपलब्ध भी होने लगा। जो लोग धर्म धर्म ग्रंथ, शासकों के वृत्तांत, संतों के लेखन तथा उपदेश, अर्जियाँ, अदालतों के दस्तावेज़, हिसाब तथा करों के खाते आदि लिखने में इसका उपयोग करने लगे। धनी व्यक्ति, शासक, जन, मठ, मंदिर, पांडुलिपियाँ एकत्र, एकत्रित किया करते थे। इन पांडुलिपियों को पुस्तकालयों तथा अभिलेखागारों में रखा जाता है। इन पांडुलिपियों तथा दस्तावेजों से इतिहासकारों को बहुत सारी विस्तृत जानकारियाँ मिलती है, मगर साथ ही इसका उपयोग कठिन है। इन दिनों छापेखाने तो हैं तो तो थे नहीं, इसीलिए लिपिक और नकलवासी हाथ से ही पांडुलिपियाँ की प्राकृतिक बनाते थे। दोस्तों, जैसा कि हम लोग भी कोई चीज़ का जब फिगर बनाते हैं, फिगर का नकल ही किया जाता है, नकल करके उसके चित्र को उखेड़ना या बनाने का प्रयास करते हैं, जो कि आसान काम नहीं होता है दोस्तों। ये हम लोगों ने करके भी देखा है। दोस्तों, कुछ चित्र दिया हुआ है, कुछ लिखावट दिया हुआ है। लिखावट की भिन्न प्रकार की शैलियों के कारण फारसी और अरबी पढ़ने में कठिनाई हो सकता है। नस्तक लिपि, ऊपर में नस्तक लिपि दर्शाया गया दोस्तों, ये आपका नस्तक लिपि है, जो बाईं और नस्तक लिपि, ये है आपका दोस्तों, ये आपका नस्तक लिपि है जो बाईं ओर में वर्ण जोड़कर धारा प्रवाह के रूप में लिखे जाते हैं। फारसी अरबी के जानकारों के लिए इस लिपि को पढ़ना आसान होता है। शिकस्त लिपि जो कि दाईं ओर दिखाया गया है दोस्तों, यही आपका शिकस्त लिपि है। शिकस्त लिपि अधिक संघन, संक्षिप्त और कठिन है। दोनों लिपि के बारे में हम लोग दोस्तों बात करते हैं चौदहवीं चौदहवीं शताब्दी के इतिहासकार जियाउद्दीन बीरानी के बारे में। दोस्तों ने पहली बार अपनी वृत्तांत, पहली बार वृत्तांत लिखा तेरह सौ छप्पन में और दूसरी बार इसके दो वर्ष बाद लिखा गया। दोनों में काफ़ी अंतर था, लेकिन उन्नीस सौ इकहत्तर तक इतिहासकारों का पहली बार वाली वृत्तांत की जानकारी ही नहीं था। यह पुस्तकालयों का विशाल संग्रह कहाँ दबा पड़ा था। आगे बात करते हैं दोस्तों। अब बात करते हैं दोस्तों नए सामाजिक और राजनीतिक समूह के बारे में। तो सन 700 से लेकर 1750 के बीच हजारों वर्षों का अध्ययन इतिहासकारों के आगे भारी चुनौती रखता है। मुख्य रूप से इसलिए कि पूरे काल में बड़े पैमाने पर अनेक तरह के परिवर्तन हुए। इस काल में अलग-अलग समय पर नई प्रौद्योगिकी के दर्शन होते हैं, जैसे सिंचाई में रहट, रहट का प्रयोग किया जाता है। कहने मतलब दोस्तों कुआँ तालाब से पानी निकालने के लिए लोग रहट का प्रयोग करते थे। कताई में चरखे का प्रयोग करते थे। युद्ध में अग्नेय अस्त्रों का प्रयोग करते थे। बारूद वाले हथियार को ही बोला जाता है अग्नेय अस्त्र भाई दोस्तों का इस्तेमाल करते थे। इस उपमहाद्वीप में नई तरह का खान पान भी आया, जैसे कि आलू, मक्का, मिर्च, चाय, कॉफ़ी, ये सारे लोगों का प्रयोग लोग करने लगे। ध्यान रहे कि ये तमाम परिवर्तन नई प्रौद्योगिकी और फसल उन लोगों के साथ आए जो नए विचार भी लेकर आए थे। परिणाम स्वरूप यह काल आर्थिक, राजनीतिक, सामाजिक, सांस्कृतिक परिवर्तनों का भी काल रहा। इस युग में लोगों की गतिशीलता एक स्थान से दूसरे स्थान पर आना जाना भी बढ़ता रहा। अवसर की तलाश में लोग झुंड के झुंड दूर दूर की यात्राएँ करने लगे। इस उपमहाद्वीप में अपार संपदा और अपना भाग्य गढ़ने के लिए अपार संभावनाएँ मौजूद थी। तो ये बात करते हैं भारत की सभ्यता और संस्कृति के बारे में, जिसमें हम लोग 700 से 750 के बीच जो परिवर्तन हुआ हजारों वर्षों, उसके बारे में अध्ययन कर रहे हैं दोस्तों। ये रहट है दोस्तों।
दोस्तों, इस काल में जिन समुदायों का महत्व बढ़ा महत्व बढ़ा उनमें एक समुदाय था राजपूत, जिसका नाम राजपुत्र अर्थात अर्थात राजा का पुत्र होता है दोस्तों। आठवीं से चौदहवीं सदी के बीच यह समान आमतौर पर योद्धाओं के उस समूह के लिए प्रयुक्त होता था जो क्षत्रिय वर्ण, किस वर्ण का दोस्तों? क्षत्रिय वर्ण का होने का दावा करते थे। राजपूत शब्द के अंतर्गत केवल राजा और सामंत वर्ग ही नहीं, बल्कि वे सेनापति और सैनिक भी आते थे, जो पूरे उपमहाद्वीप में अलग-अलग शासकों की सेनाओं में सेवारत थे। कवि और कवि और चरण राजपूतों की आचार संहिता, प्रबल पराक्रम और स्वाभिमानी का गुणगान करते थे। इस युग में राजनीतिक दृष्टि से महत्व हासिल करने के अवसरों के अवसरों का लाभ मराठा, सिख, जाट, अहोम, कायस्थ, कायस्थ कहने मतलब लिपिका और मुंशियों का कार्य करने वाले जाति को कहते हैं, आदि समूह ने भी उठाया। इस पूरे काल के दौरान क्रमशः जंगलों की कटाई होती रही और खेती का इलाका, खेती का दरिया, खेती का स्पेस बढ़ता रहा। कुछ क्षेत्रों में परिवर्तन, कुछ क्षेत्रों में परिवर्तन अन्य क्षेत्रों की अपेक्षा अधिक तेजी से हुए और पूरे तौर पर हुआ। पर्यावास में परिवर्तन के कारण कई वन वनवासियों को मजबूर होकर अपना स्थान छोड़ना पड़ा और कुछ और वनवासी जमीन की जुताई करने लगे और कृषक बन गए। कृषकों के ये नए समूह क्षेत्रीय बाजार, मुखिया, पुजारियों, मठों, मंदिरों से प्रभावित होने लगे। वे बड़े और जटिल समाजों के अंग बन गए। बात करते हैं दोस्तों, उन्हें कर चुकाने पड़ते थे। जो ज़मीन का जोत कोड़ करते थे उनको उसके बदले में कर चुकाना पड़ता था और अस्थायी मालिक वर्ग को की बेगार करनी पड़ती थी। राजाओं के यहाँ जाके खटना पड़ता था मजदूर के रूप में। दोस्तों, परिणाम स्वरूप किसानों के बीच आर्थिक और सामाजिक अंतर उभरने लगे। कुछ के पास ज़्यादा उपजाऊ ज़मीन होती थी, कुछ लोग मवेशी भी पालते थे और कुछ लोग खेती से खाली समय में दस्तकारी आदि का कुछ काम कर लेते थे। जैसे जैसे समय में अंतर बढ़ने लगा, लोग जातियों उपजातियों में बंटने लगे और उनकी पृष्ठभूमि और व्यवसाय के आधार पर उन्हें समाज में ऊंचा नीचा का दर्जा दिया जाने लगा। ये दर्जा अस्थायी नहीं थे। किसी जाति विशेष के सदस्यों के हाथों में कितनी सत्ता, प्रभाव, संसाधनों का नियंत्रण नियंत्रण है, इसके आधार पर दर्जा बदलते रहते थे।
एक ही जाति का किसी क्षेत्र में कोई दर्जा हो सकता था और अन्य में कोई और को किसी और का हुआ करता था। अपने ही अपने सदस्यों के व्यवहार का नियंत्रण करने के लिए जातियाँ स्वयं अपने अपने नियम बनाते थे। इस नियम का पालन जाति के बड़े बुजुर्गों की एक सभा करती थी, जिसे कुछ इलाकों में जाति पंचायत कहा जाता था। लेकिन जातियों को अपने निवास के गाँव के रिवाजों का पालन करना पड़ता था। इसके अलावा कई गाँवों पर मुखिया का शासन होता था। मिल मिल, मिला, मिल मिलाकर वे किसी राज्य की एक छोटी इकाई भर होती थी। मिस्र के शिहाबुद्दीन उमरी द्वारा रचित पुस्तक का नाम है मसलिक अल अबसर फी ममलिक अल अमर अमसर के अनुसार मोहम्मद तुगलक के राज्यकाल में दिल्ली सल्तनत के अंतर्गत आने वाले प्रांत, जो कि मानचित्र तीन में दर्शाया गया है। यही वो मानचित्र है दोस्तों, जिसमें दिल्ली के सल्तनत के अंतर्गत आने वाले प्रांत के बारे में दर्शाया गया है, जो कि नंबरिंग के आधार पर हम लोग देख सकते हैं। पहला नंबर में दिया हुआ है शिव, शिवा, शिवास्तान, जो कि ये आप देख रहे हैं दोस्तों। दूसरे नंबर में, तीसरे नंबर में देख सकते हैं मुल्तान है दोस्तों, यही आपका मुल्तान है। चौथे नंबर की बात करें दोस्तों तो कलानौर है, यही आपका चौथा नंबर कलानौर है। पाँचवें नंबर की बात करें दोस्तों तो ये लाहौर है। पाँचवें नंबर की बात करें दोस्तों तो आपका लाहौर है, जो कि यहाँ पर स्थित है कुछ दोस्तों। छठा नंबर का बात करें तो शामना है दोस्तों, शामना देख सकते हैं, ये इलाका है दोस्तों। इस प्रकार से ये सारे नामों को दर्शाया गया है। आगे बात करते हैं दोस्तों, भाषा तथा क्षेत्र के बारे में बात करते हैं दोस्तों। सन तेरह सौ अठहत्तर ईस्वी की बात है दोस्तों, कवि अमीर खुसरो ने इस बात पर गौर किया। अमीर खुसरो के द्वारा ध्यान दिया गया, गौर किया गया दोस्तों कि इस देश के हर क्षेत्र में, हर क्षेत्र की एक अलग अलग भाषा है। सिंधी, लोहारी, कश्मीरी, द्वार समुद्री, द्वार समुद्री का मतलब है दक्षिण कर्नाटक में, तेलंगानी अर्थात आंध्र प्रदेश में, गुजरी का मतलब गुजरात में, मोआबरी का मतलब तमिलनाडु में, गोडी का मतलब बंगाल में, अवधि का मतलब पूर्व, पूर्वी, अवधि, अवध का मतलब पूर्वी उत्तर भारत के बारे में बात कर रहा है दोस्तों। हिंदवी मतलब दिल्ली के आसपास के क्षेत्र के बारे में दोस्तों। अमीर खुसरो ने आगे बताया, अमीर खुसरो ने, अमीर खुसरो द्वारा उल्लेखित भाषाओं की एक सूची, माफ़ करें दोस्तों, अमीर खुसरो ने आगे बताया है कि इन भाषाओं के विपरीत एक भाषा संस्कृत भी है जो किसी विशेष क्षेत्र की भाषा नहीं है। यह एक प्राचीन भाषा है जिस जिस, जिसे केवल ब्राह्मण जाति ही जानते हैं, आम जनता नहीं। अमीर खुसरो द्वारा उल्लेखित भाषाओं की एक सूची बनाइए। ये कार्यशाला हम लोग का है दोस्तों। और एक सूची उन भाषाओं के नाम बनाइए जो उनके द्वारा उल्लेखित क्षेत्रों में आज बोली जाती है। तो ये हम लोग का कार्यशाला है दोस्तों, क्रियाकलाप है जिसको करके दिखाना है। आगे बात करते हैं दोस्तों, सन 700 तक कई क्षेत्रीय, कई क्षेत्रों के अपने अपने भौगोलिक आयाम तय हो चुके थे। उनकी अपनी भाषा तथा सांस्कृतिक विशेषताएँ स्पष्ट हो चुकी थी, जो कि अध्याय नौ में इसके बारे में और अधिक अधिक जानकारी हम लोग जुटाएँगे। विशेष शासक राजवंशों से जुड़े क्षेत्र विशेष शासक राजवंशों से जुड़ गए थे। इन राज्यों के बीच काफ़ी टकराहट चलती रहती थी। कभी चोल, खिलजी, तुगलक, मुगल जैसे राजवंश जैसे राजवंश अनेक क्षेत्रों में फैला एक विशाल साम्राज्य भी खड़ा कर लिए थे। ये सभी साम्राज्य समान रूप से अस्थिर या सफल नहीं हो पाते थे। उदाहरण के लिए अध्याय तीन चार की तालिका एक की तुलना कीजिए। ये हम लोग का कार्यशाला है दोस्तों, जिसको करके दिखाना है। आगे बात करते हैं दोस्तों, अठारहवीं सदी में मुगल वंश के पतन के, मुगल वंश जो कि पतन के ढलान पर था दोस्तों। फलस्वरूप क्षेत्रीय राज्य फिर से उभरने लगे थे, जिसके बारे में अध्याय दस में हम लोग पढ़ेंगे दोस्तों। लेकिन वर्षों से जो सर्व क्षेत्रीय साम्राज्यों का शासन चल रहा था, उससे क्षेत्रों की प्रकृति बदल गई थी। उन पर कई छोटे बड़े राज्यों का शासन चल रहा था और उन राज्यों की बहुत सी बातें इस उपमहाद्वीप के अधिकतर भाग में फैले इन क्षेत्रों को विरासत में मिली थी। इस तथ्य की का पता हम उन कई परंपरा से लगाते हैं जो क्षेत्र विशेष में उभरी थी। इन परंपराओं में कुछ एक दूसरी से भिन्न है और कुछ एक समान है। ऐसी परंपरा हमें प्रशासन, अर्थव्यवस्था के प्रबंधन, उच्च संस्कृति, भाषा के संदर्भ में मिलता, मिलती है। सन 700 से लेकर 1750 के बीच के हज़ार वर्षों में इन भिन्न, इन विभिन्न क्षेत्रों की प्रकृति एक दूसरे से कटकर अलग-अलग नहीं पनपी थी। हालाँकि उनके चरित्र की अपनी विशिष्ट विशिष्टताएँ बनी रही थी, मगर समन्वय की सर्व क्षेत्रीय ताकत का प्रभाव भी उन पर पड़ा था। बात करते हैं पुराने और नए धर्म के बारे में दोस्तों।
इतिहास के जिन हज़ार वर्षों की पड़ताल हम कर रहे हैं, इनके दौरान धार्मिक परंपराओं में कई बड़े परिवर्तन आए। दैविक तत्वों में लोगों की आस्था कभी-कभी बिल्कुल ही व्यक्तिगत स्तर पर होती थी, मगर आमतौर पर इस आस्था का स्वरूप सामूहिक होता था। किसी दैविक तत्व में सामूहिक आस्था यानी धर्म प्राय स्थानीय समुदाय के सामाजिक और आर्थिक संगठनों से संबंधित हुआ करता था, होती थी। जैसे जैसे समुदाय का सामाजिक संसार बदलता गया, वैसे ही उनकी आस्थाओं में भी परिवर्तन आता गया। आज हम हिंदू धर्म कहते हैं, उसमें भी इसी युग में महत्वपूर्ण बदलाव आए। इन परिवर्तनों में से कुछ कुछ थे नए देवी देवताओं की पूजा, राजाओं द्वारा मंदिरों का निर्माण और समाज में पुरोहितों के रूप में ब्राह्मणों का बढ़ता महत्व तथा बढ़ती सत्ता आदि। संस्कृत ग्रंथों के ज्ञान के कारण समाज में ब्राह्मण ब्राह्मण का बड़ा आदर होता था। इनके संरक्षक और इनके संरक्षक थे नए नए शासक जो स्वयं स्वयं प्रतिष्ठा की चाह में थे। इन संरक्षकों का समर्थन होने के कारण समाज में इनका दबदबा और भी बढ़ता गया दोस्तों। संरक्षक शब्द का हम लोग शाब्दिक अर्थ होता है दोस्तों, कोई प्रभावशाली धनी व्यक्ति जो किसी कलाकार, शिल्पकार, विद्वान या अभिजात जैसे किसी अन्य व्यक्ति को जो मदद दे, सहारा दे, उसे ही हम लोग संरक्षक कहते हैं, जिसका शाब्दिक अर्थ होता है दोस्तों। इन हज़ार वर्षों के दौरान इस उपमहाद्वीप के समाजों में प्रायः परिवर्तन आते रहे और कई क्षेत्रों की अर्थव्यवस्था तो इतनी समृद्ध हो गई थी कि उसे, उसने यूरोपा के व्यापारी व्यापारी कंपनियाँ को भी आकर्षित आकर्षित करने, करना आरंभ कर दिया था दोस्तों। इस पुस्तक को पढ़ा, पढ़ते समय हम लोगों ने परिवर्तन को चिन्हित किया। यहाँ यहाँ की सक्रियता, सक्रिय ऐतिहासिक प्रक्रियाओं पर ध्यान दिए दोस्तों। तो दोस्तों, ये चैप्टर हम लोग का यहीं समाप्त होता है दोस्तों। धन्यवाद।